Hello Dosto, एक बार फिर स्वागत है आपके अपने चैनल mechtech में। देखो दोस्तों, क्या है कि आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि गाड़ी के अंदर जो ac वेंट होते हैं या ac buttons होते हैं उन पे जो साइन दिए होते हैं उनका कैसे यूज करना है और कब यूज करना है, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। उससे पहले आप मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करो और आपने सब्सक्राइब कर रखा है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करो। Thank you. देखो दोस्तों, क्या होता है कि जब आप गाड़ी के अंदर ac use करते हो तो उसके अंदर ये एक बटन्स दिए होते हैं, किसी में ऑटोमेटिक होती है, किसी में मैनुअली होती है। तो ये मेरे पास गाड़ी Alto आठ सौ है, इसके अंदर मैनुअली है। लगभग गाड़ी के अंदर ऐसा ही मैकेनिज्म सेट किया होता है ac का, और ऑटोमेटिक के अंदर तो ऑटोमेटिक वाला सिस्टम होता है, उस पर वीडियो बना के मैं आपको दिखाऊंगा। तो आप इसके अंदर जब गाड़ी के ac use करते हो तो आपकी गाड़ी में काफ़ी गर्मी हो रखी है, गर्मी के दिन है, ठीक है। तो उसके अंदर आपको क्या करना है कि, कि आप गाड़ी चला रहे हो और आप गाड़ी की ac use कर रहे हो तो आपको सबसे पहले क्या करना है कि गर्मी के दिनों के अंदर गाड़ी का जो ac का वेंट्स का जो पॉइंट है वहाँ उसे यहाँ सेलेक्ट करना है इस पे कि ये फ्रंट वाले ac जो वेंट्स है वो काम करें, ठीक है। और अगर आपको फ्रंट भी चाहिए और पैरों को भी गर्मी लग रही है तो आप इसे यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, इसे घुमा कर ऐसे। और अगर आपको सिर्फ पैरों पैरों में चाहिए तो यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। और आपको अगर पैरों के साथ विंडशील्ड पे भी चाहिए, जो ये जगह है यहाँ और यहाँ, तो यहाँ चाहिए तो आप इसे यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं इसे घुमाकर, ठीक है। और अगर आपको सर्दियों के मौसम में अगर आपकी गाड़ी की भाप जम जाती है शीशों पे, ठीक है, आपको दिखाई नहीं देता है, विजिबिलिटी कम हो जाती है, तो आप इस ac वेंट का जो नॉब है इसे आप यहाँ सेलेक्ट करें। और इसके अंदर लिख रखा है यूज विद, इसका मतलब ये होता है कि इस नॉब को इस साइड में करना होता है कि इससे थोड़ी फ्रेश हवा बाहर से भी आए गाड़ी के अंदर, उससे आपकी जो गाड़ी पे जो फोग जम जाती है वो नॉर्मली हट जाएगी। ये तो हो गया इसका यूज। अब आते हैं इस पे, ये अपने फैन स्पीड के बारे में बताता है कि अपनी गाड़ी के अंदर फैन की स्पीड कितनी रखनी है ac वेंट्स के अंदर। ये जो ac वेंट है इसमें फैन हवा आती है तो उसकी स्पीड कितनी रखनी है, तो इसे आपने सेलेक्ट कर सकते हैं, एक या दो या तीन या चार, किसी गाड़ी में पाँच छः भी आता है, ठीक है दोस्तों। ये होता है अपना मेन, इसके अंदर आपने वो कितना कूल चाहिए कितना गर्म चाहिए वो है। सर्दियों के मौसम चल रहा है इसलिए मैंने इसे बीच में सेट कर रखा है। इसके अंदर गाड़ी के जो ac वेंट सॉरी जो गाड़ी के विंडशील्ड होती है इस पर भाप भी नहीं जमती है और गाड़ी ठंडी भी नहीं होती और गर्म भी नहीं होती है, ठीक है। नॉर्मल सामान्य टेम्परेचर रहता है यहाँ सेट करने पर। अगर आपको गर्मियों के दिनों में हो तो आप इसे यहाँ सेलेक्ट करके रखें, इसे गाड़ी आपकी जल्दी ठंडी होगी, ठीक है। फिर आप इसे अगर गाड़ी की एवरेज बढ़ानी है और आपका कंप्रेसर कम काम करे, कटआउट होता रहे बीच बीच में, तो आप इसे यहाँ या यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं और फैन की स्पीड आप दो पर रखो, आपकी गाड़ी माइलेज में भी रहेगी और कटआउट भी जल्दी जल्दी होता रहेगा ac ac compressor का, ठीक है दोस्तों। और आप सर्दियों के मौसम में हो तो आप इसे यहाँ और यहाँ कहीं भी सिलेक्ट कर सकते हैं। ये तो हो गया इसका।
अब आते हैं ये क्या यूज के लिए होता है ये नोब। इस नोब का मतलब ये होता है कि गाड़ी के अंदर जब ac चलती है तो अब अपने को गाड़ी को जल्दी ac ठंडी करनी है, वो ठंडी हवा गाड़ी के अंदर घूमती रहे बार बार, तो इसको यहाँ सेलेक्ट करना होता है नोब को। इस पे इसका देखो साइन दे रखा है कि एयर का फ्लो वो गाड़ी के अंदर ही अंदर घूमता रहेगा तो गाड़ी जल्दी ठंडी होगी। और आपकी गाड़ी के अंदर कभी स्मेल आने लग जाती है या फिर आपको थोड़ी गर्मी महसूस हो रही है या फिर आपको फ्रेश हवा चाहिए, दम घुट रहा है, तो आप इसे यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं, जो कि फैन के पास में एक छोटा सा होल दिया होता है जो खुल जाता है, उसके बाद में थोड़ा फैन बाहर से भी थोड़ी फ्रेश हवा अंदर खींच लेता है। तो बस यही यूज था। और मेन ac को यूज करने के लिए अपने को ये बटन प्रेस करना होता है और बंद करने के लिए इसे ऑफ करना होता है। बस ये नॉर्मल यूज था इन ac buttons का। और दोस्तों आप अगर आपको वीडियो पसंद आई, नॉर्मल बताना चाहता था मैं आपको इसके अंदर कि भाई ac के अंदर ये जो साइन दिए होते हैं ac buttons के अंदर वो किस यूज के लिए होते हैं। तो आपको वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक एंड शेयर करो। Thank you.